तो most repeated questions in RPSC exam series nine चल रही है आज, ठीक है? और नाइन के अंदर पहला अपना जो क्वेश्चन है वो है कोलॉइडल सॉल्यूशन से। तो देखिए the diameter of a colloidal particle in the range of आपको इनकी रेंज पूछी है। तो आपको रेंज पता है कि जो कोलोइडल सॉल्यूशन के अंदर जो कोलोइडल पार्टिकल होते हैं, उनकी जो रेंज होती है वो होती है एक नैनोमीटर से एक हज़ार नैनोमीटर तक। अब आप इसके अंदर, इस क्वेश्चन के अंदर क्या नहीं देखोगे, आप यूनिट नहीं देखोगे। जैसे आप यूनिट नहीं देखोगे तो आप क्या कर दोगे, इस क्वेश्चन को गलत कर दोगे, ठीक है? तो आपको क्या करना है, यूनिट चेक करनी है। तो नैनोमीटर है, अपन ने जो याद करी है, मान लीजिए वो क्या है, नैनोमीटर, और इसमें किसमें दी हुई है, सेंटीमीटर के अंदर। तो सबसे पहले क्या करोगे, नैनोमीटर को मीटर के अंदर चेंज करोगे तो वन नैनोमीटर इक्वल टू होगा टेन टू की पावर माइनस नाइन, ठीक है? तो इसको टेन टू का माइनस माइनस नाइन से मल्टीप्लाई कर देंगे और एक हज़ार को भी क्या करोगे आप, इंटू टेन टू की पावर माइनस नाइन से मल्टीप्लाई कर दोगे, ठीक है? तो जब इसको आप सॉल्व करते हो तो टेन टू की पावर माइनस नाइन और ये कितना आएगा, इसमें से नाइन में से थ्री माइनस करना है तो सिक्स, टेन टू की पावर माइनस सिक्स, ठीक है? तो इस रेंज को आप कैसे लिख सकते हो, टेन टू की power minus six to ten to की पावर माइनस नाइन, और ये क्या आई है अपनी मीटर के अंदर रेंज आई है। इस मीटर को भी आप क्या कर सकते हो, चेंज कर सकते हो। किसमें चेंज करना है अपने को, आंसर किसमें है, सेंटीमीटर के अंदर, तो इसको सेंटीमीटर में चेंज करना है, ठीक है। किसमें चेंज करेंगे, सेंटीमीटर के अंदर। तो सेंटीमीटर, मीटर को सेंटीमीटर में चेंज करते हैं तो क्या करते हैं, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हैं, तो टेन टू की power minus six into hundred, ठीक है, और टेन टू की पावर माइनस नाइन इंटू हंड्रेड। तो जब माइनस दो करोगे सिक्स में से तो क्या आएगा, टेन टू की पावर माइनस फोर, ठीक है, और टेन टू की पावर माइनस नाइन, नाइन में से टेन की पावर टू है, पॉजिटिव है ये नेगेटिव है, तो टू माइनस करोगे तो कितना आएगा, माइनस सेवन। तो टेन टू की पावर फोर से टेन टू की पावर माइनस सेवन जो सेंटीमीटर जो आंसर आ जाएगा अपना कोडल कोलोइडल जो पार्टिकल है उनका डायमीटर, ठीक है। तो अपना आंसर क्या हो गया इसके अंदर, option C is right answer. Okay, next question देखिए, ये इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से आया हुआ क्वेश्चन है। मैंने जो भी क्वेश्चंस लिए हैं वे एग्जाम में आए हुए, वो सारे के सारे कॉलेज लेक्चर वाले क्वेश्चंस लिए हैं मैंने, ठीक है। तो देखिए इसमें आपको क्या दिया हुआ है, एक इलेक्ट्रोड ये दिया हुआ है, एक इलेक्ट्रोड ये दिया हुआ है। इसके लिए जो पोटेंशियल है वो पॉइंट फोर फोर वोल्ट दिया हुआ है माइनस के अंदर, और इसके लिए भी माइनस के अंदर one point one four volt दिया हुआ है। सबसे पहले आपको क्या चेक करना है कि इनका रिडक्शन हो रहा है या ऑक्सीडेशन, क्योंकि अपने को जो पोटेंशियल चाहिए वो कौन सा चाहिए, रिडक्शन पोटेंशियल चाहिए।
तो दोनों के अंदर देखिए रिडक्शन हो रहा है, इसका मतलब अपने, अपने को कुछ चेंज नहीं करना है इसके अंदर। तो क्या करोगे, ई नोट सेल या क्या कर सकते हो, E M F of the cell equals to E naught cathode minus E naught क्या हो जाएगा, एनोड। ठीक है, अब कैथोड किसको मानेंगे, एनोड किसको मानेंगे, जिसका जो रिडक्शन पोटेंशियल होगा वो लोअर होगा उसको तो क्या मानोगे आप, एनोड, और जिसका रिडक्शन पोटेंशियल है वो हाई होगा उसको क्या मानोगे आप, कैथोड। ओके, अब इसके अंदर देखिए एक तो आयरन प्लस टू से आयरन के अंदर चेंज हो रहा है, इसका minus zero point four four volt है, और एक एस एन प्लस टू से एस एन के अंदर चेंज हो रहा है तो इसका minus zero point one four है। तो इसके अंदर देखिए माइनस के अंदर है दोनों पोटेंशियल, जो जितना माइनस के अंदर ज़्यादा वैल्यू है वो क्या होगा, कम होगा, और जिसकी माइनस के अंदर वैल्यू कम है वो क्या होगा, ज़्यादा होगा। तो देखिए इसके अंदर जो आयरन वाला इलेक्ट्रोड है वो किसकी तरह काम करेगा, एनोड की तरह काम करेगा। क्यों, इसका जो रिडक्शन पोटेंशियल वो क्या है, लोअर है। तो देखिए इसमें जब अपन लगाते हैं फॉर्मूला तो ई नोट कैथोड किसको माना अपन ने, यहाँ लिख लेते अपन, कैथोड कौन हो गया अपना, जो ज़्यादा है जिसका potential means S N plus two से क्या बन रहा है, एस एन, ये कैथोड हो गया, और एनोड क्या हो गया, आयरन प्लस टू से आयरन। ठीक है, तो देखिए कैथोड का पोटेंशियल क्या हो जाएगा, minus zero point one four, और फिर माइनस आएगा, और फिर क्या लिखोगे आप, minus zero point four four. ये लोअर रिडक्शन पोटेंशियल है इसलिए ये एनोड माना अपन ने। ठीक है, देखिए इसके अंदर जब आप करोगे minus zero point one four और ये प्लस का क्या रहेगा, ज़ीरो पॉइंट फोर फोर। ठीक है, जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आएगा प्लस का ज़ीरो पॉइंट थ्री ज़ीरो और वोल्ट। ठीक है, इसका मतलब अपना आंसर क्या आ गया, प्लस का zero point three zero volt आ गया। ऑप्शन ए इज राइट. तो आपको माइनस और प्लस जो चिन्ह है इनके अंदर बहुत ही ध्यान से आपको सॉर्ट करना है, क्योंकि इसके अंदर मन जो आप निकालोगे वो आपको सारे आंसर मिलेंगे। माइनस के अंदर निकालोगे तो माइनस वाला मिलेगा, प्लस के अंदर निकालोगे तो प्लस वाला आपको आंसर मिलेगा। ओके, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो सरफेस chemistry से आया हुआ है। In Freundlich adsorption isotherm equation दी हुई है आपको, X upon M equals to K P की पावर वन बाई एन दिया हुआ है। ठीक है, इसमें आपको क्या रखना है, one upon N equals to क्या रखना है, जीरो रखना है। जब आप one upon N equals to zero रखोगे तो जो एडजॉर्प्शन है मीन्स एक्स अपॉन एम है, ठीक है, वो किस पे डिपेंड करेगा और किससे वो इंक्रीज होगा डिक्रीज होगा, ये आपको पूछा है। तो ऑप्शन देखिए, adsorption increases with increases in pressure, ठीक है, ये कब हो सकता है, जब क्या हो ये दोनों प्रोपोर्शनल हो। Adsorption decreases with increases in pressure, ये जब इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होंगे तब ऐसा होगा। और एडजॉर्प्शन क्या हो, इंडिपेंडेंट ऑफ प्रेशर हो सकता है, या अपन क्या है प्रिडिक्ट नहीं कर पा रहे, ऐसा भी हो सकता है। तो देखिए आपको जो भी दिया हुआ है उसको अपन लिख लेते हैं। X upon M equals to क्या दिया हुआ, के पी की पावर वन बाई एन, और यहाँ पे अपने को one by N equals to क्या रखना है, जीरो रखना है। तो देखिए X upon M equals to K P की पावर जीरो। अब यहाँ पे आप क्या गलती करते हो कि वन बाई एन को आप एन समझ लेते हो, जल्दी में क्या कर लेते हो, वन बाई एन को एन समझ लेते हो, तो one upon N equals to zero रखते हो तो आपको आंसर क्या आएगा उस टाइम पे, गलत आता है। ठीक है, तो आपको ये नहीं करना है, आपको वन अपॉन एन जो दिया हुआ वही वैल्यू आपको यहाँ रखनी है। तो जीरो रख दिया। अब अपने को पता है किसी की भी पावर यदि जीरो अपने को मिलती है तो वो क्या हो जाता है, वन के इक्वल हो जाता है। तो X upon M equals to K, और ये क्या हो गया, वन के इक्वल हो गई पूरी टर्म, तो इसको क्या कहेंगे, इंटू वन, या क्या कह सकते हो आप इसको कि X upon M equals to K, सिर्फ कांस्टेंट के क्या है ये प्रोपोर्शनल है, ना कि प्रेशर के। इसका मतलब जो एडजॉर्प्शन है वो इंडिपेंडेंट ऑफ प्रेशर है, प्रेशर पे डिपेंड नहीं कर रहा है जब वन अपॉन एन की वैल्यू जीरो है। तो अपना option C is right. Next question देखिए, the unit of cryoscopic constant K F, K F की यूनिट आपको कैलकुलेट करनी है। तो देखिए delta T F equals to होता है K F into small M, और ये स्मॉल एम होता है मोलेलिटी, और मोलेलिटी इक्वल्स टू होता है number of moles divided by mass of solvent, और ये जो मास ऑफ सॉल्वेंट होता है ये किलोग्राम के अंदर होता है। ठीक है, तो मोल अपॉन सॉल्वेंट इसकी यूनिट ले सकते हैं अपन, मोल अपॉन सॉल्वेंट की यूनिट क्या हो गई, किलोग्राम, तो मोल अपॉन किलोग्राम लिख सकते हैं। तो ये मोलेलिटी, मोलेलिटी की यूनिट हो गई। ठीक है, अब के एफ की अपने को यूनिट कैलकुलेट करनी है, तो के एफ इक्वल्स टू क्या लिख सकते हो आप, delta T F upon molality, और मोलेलिटी की यूनिट क्या पड़ी है, मोल अपॉन किलोग्राम, और डेल्टा टी एफ की यूनिट क्या होगी, केल्विन, क्योंकि डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट है, फ्रीजिंग पॉइंट को अपन केल्विन के अंदर मेजर करते हैं। तो देखिए kelvin divided by mole divided by kilogram, और जब किलोग्राम आप ऊपर लेके जाओगे तो क्या लिखोगे, kelvin divided by mole into kilogram, और इसको क्या लिख सकते हो, केल्विन किलोग्राम मोल इनवर्स। तो ये अपनी क्या आ गई, यूनिट आ गई क्रायोस्कोपिक जो कांस्टेंट होता है के एफ उसकी। तो देखिए केल्विन किलोग्राम पर मोल, तो option B is right answer. Okay, ये ऑप्शन क्यों गलत है, क्योंकि इसके अंदर देखिए केल्विन किलोग्राम पर मोल नहीं है, सिर्फ मोल है, तो ये ऑप्शन रॉन्ग है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which which among the following are isotones. सबसे पहले तो आपको इसके अंदर आइसोटोन का मीनिंग पता होना चाहिए। तो आइसोटोन का मीनिंग होता है same number of same number of neutrons. Neutrons की जो संख्या होगी वह क्या होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए। और न्यूट्रॉन्स की संख्या कैसे कैलकुलेट करते हैं, जैसे मान लीजिए कोई अपना है जिसके अंदर नीचे की तरफ अपन क्या लिख रहे हैं, एटॉमिक नंबर, ऊपर क्या लिख रहे हैं, मास नंबर। तो ये अपने कैलकुलेट कर सकते हैं। इसके अंदर देखिए नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स क्या रहेंगे, one minus one equals to zero, इसमें two minus one equals to one और इसमें three minus one equals to two. तो देखिए इसमें किसी में भी सेम नहीं है, इसका मतलब ऑप्शन ए कैंसिल हो गया अपना। नेक्स्ट देखिए थर्टी में से क्या निकालोगे आप, फोर्टीन निकालोगे तो कितने बचेंगे, सिक्सटीन। तो देखिए फॉस्फोरस के अंदर क्या करोगे, thirty one minus fifteen minus करोगे तो कितने आएंगे, सिक्सटीन। और सल्फर के अंदर थर्टी टू माइनस सिक्सटीन करोगे तो इसमें भी कितने आएंगे, सिक्सटीन। तो सब में देखिए अपने पास में नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स कितने आ रहे हैं, सिक्सटीन सिक्सटीन आ रहे हैं। इसका मतलब आइसोटोन है ये सारे के सारे। इसका मतलब आंसर तो अपना क्या आ गया, बी आ गया। लेकिन फिर भी थर्ड के अंदर कैलकुलेट करते हैं, फोर्टी में से एटीन माइनस करोगे तो ट्वेंटी टू न्यूट्रॉन्स आएंगे और इसके अंदर कितने आएंगे, ट्वेंटी न्यूट्रॉन आएंगे। और इसके अंदर देखिए जब आप इसके अंदर जब माइनस करते हो सेवेंटी नाइन में से थर्टी फाइव तो फोर्टी फोर आएंगे और इसमें फिफ्टी फोर्टी फाइव आएंगे और इसमें फोर्टी सिक्स न्यूट्रॉन्स आएंगे। ठीक है, तो किसी में भी सेम नहीं है, सब में अलग अलग है। इसका मतलब ये आइसोटोन्स नहीं है, तो ये ऑप्शन कट गया अपना, ये वाला ऑप्शन कट गया। ठीक है, तो आंसर क्या हो गया अपना, option B is right answer. तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए अपना सॉलिड स्टेट chemistry से आया हुआ है। In a face centred cubic unit cell the number of particle per unit cell आपको पूछे। तो सबसे पहले तो आपको इस face centred cubic unit cell का आपको मीनिंग पता होना चाहिए। तो देखिए ये क्यूब होता है, क्यूब के अंदर जो face centred cubic unit cell होती है उसके अंदर जो पार्टिकल्स होते हैं वो कहाँ प्रेजेंट होंगे, एक तो कॉर्नर्स पे प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। इसके अलावा इसकी जो छह फेस होती हैं उनके ऊपर भी क्या होंगे, पार्टिकल प्रेजेंट होते हैं। तो ये सिक्स फेस पे मैंने क्या बना दिए, सिक्स पार्टिकल बना दिए, एक आगे की फेस और एक पीछे की फेस है, तो इसलिए यहाँ पे बीच में मैंने कितने पार्टिकल बनाए हैं, दो पार्टिकल। ठीक है, अब अपने को पता है कि जो कॉर्नर होता है, कॉर्नर वो एक कॉर्नर वन बाई एट क्या करता है, अपना पार्टिसिपेट करता है। ठीक है, और फेस होती है वो दो के अंदर कॉमन हो सकती है, इसका मतलब वन बाई टू क्या करेगी, अपना पार्टिसिपेट करेगी। ठीक है, तो देखिए इसके अंदर अपने को जो पार्टिकल है वो कहाँ कहाँ मिल रहे हैं? फेस और कॉर्नर पे। तो सबसे पहले कॉर्नर वाले देख लेते हैं अपन। कॉर्नर पे कितने पार्टिकल है? एट पार्टिकल है तो eight into one by eight लिख देंगे। एक पार्टिकल वन बाई एट के अंदर होगा। प्लस इसके अलावा किसमें है? फेस पे है तो फेस पे कितने पार्टिकल है? सिक्स पार्टिकल है और एक पार्टिकल वन बाई टू के अंदर होगा तो क्या करोगे आप? वन बाई टू। तो ये वन आ गया और ये कितना आ गया? थ्री आ गया। तो one plus three equals to क्या आ गए? फोर पार्टिकल आ गए और वो फोर जो पार्टिकल्स हैं वो पर यूनिट सेल आपको मिल रहे हैं। ठीक है, इसका मतलब इसका आंसर क्या आ गया अपना? Four, means C is right answer. Okay, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, number of metal metal bond in F E two C O nine. तो F E two C O nine के अंदर आपको क्या पूछा है? मेटल मेटल बॉन्ड पूछे हैं, कितने होंगे इसके अंदर। तो देखिए आयरन जब इसकी स्ट्रक्चर अपन लिखते हैं तो इस तरीके की इसकी स्ट्रक्चर होती है। ठीक है, इसकी स्ट्रक्चर आपको लिखनी आनी चाहिए। जैसे आपको इसकी स्ट्रक्चर आ जाएगी तो आप क्या बता सकते हो कि मेटल मेटल बॉन्ड इसके अंदर कितने होंगे। तो देखिए इसके अंदर स्ट्रक्चर के अंदर कितने number of metal metal bond है। सिर्फ मेटल और मेटल बॉन्ड के बीच में सिर्फ एक बॉन्ड है, आयरन और आयरन के बीच में। ठीक है, इसका मतलब इसका आंसर क्या हो गया? वन। अब इसके अंदर आपको ब्रिज्ड सीओ पूछ सकता था, क्या पूछ सकता था? ब्रिज्ड सीओ, और दूसरा टर्मिनल सीओ कितने होंगे। तो ब्रिज्ड सीओ कितने हैं? तीन है, और टर्मिनल सीओ कितने हैं इसके अंदर? सिक्स है। टोटल कार्बोनिल जो लिगेंड है वो कितने हो गए? नाइन। ठीक है, तो जो क्वेश्चन है वो देखिए, which one of the following conformer of cyclohexane has highest energy barrier with high angle strain. ठीक है, high angle and torsional strain. Okay, तो इसमें ऐसा इन चारों में से ऐसा कन्फर्मर कौन सा है जिसके अंदर एंगल स्ट्रेन और टॉर्जनल स्ट्रेन क्या होती है, ज़्यादा होती है। ठीक है, तो अपने को पता है जिसके अंदर ये ज़्यादा होंगी वो सबसे लेस स्टेबल होता है। तो जो हाफ चेयर कन्फर्मर है, हाफ चेयर जो कन्फर्मर है उसके अंदर क्या होगा, एंगल स्ट्रेन भी प्रेजेंट होती है और इसके अलावा टॉरिजनल स्ट्रेन, ये दोनों क्या होती है इसमें प्रेजेंट होती है, इसलिए ये लेस स्टेबल होता है। ठीक है, मीन्स इसकी जो पोटेंशियल एनर्जी है वो क्या होगी, सबसे ज़्यादा, और इसकी जो स्टेबिलिटी क्या होगी वो क्या होगी, सबसे कम। किसकी, चेयर कन्फर्मर, हाफ चेयर जो कन्फर्मर है इसकी।